Hello everyone, good morning, welcome once again to swami vivekanand institute and मैं शिवम पांडे आज एक बार फिर से आपके सामने एक नए लेक्चर के साथ। और मैं आपको बता दूं कि आज का लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये इकोनॉमिक्स के पार्ट में आएगा। और ये आप जितने बच्चे आज ज्वाइन कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि ये इंस्टीट्यूट पे ये जो क्लासेस चलती हैं ये चलती हैं cuet एग्जाम्स के लिए। और cuet एग्जाम्स आप सभी जानते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट हो गए हैं यूनिवर्सिटीज में एडमिशन पाने के लिए। तो आप परेशान मत हो, आपके पास जब भी वक्त मिलता है वीडियोस को फॉलो करें। सभी सब्जेक्ट के वीडियोस यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं और cuet लेवल पे प्रोवाइड किए जाते हैं। ऐसा नहीं कि हम एसएससी या यूपीएससी का पढ़ा के आपको cuet की तैयारी करवाएंगे, नहीं। cuet में क्या पूछा जाता है, कैसे पूछा जाएगा, वो सब हम आपको बताएंगे। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, बस बने रहिए हमारे साथ। cuet निकलेगा और अच्छे मार्क्स से निकलेगा, इसकी गारंटी मैं देता हूं। आप स्कूल में हैं, कॉलेज में हैं, पढ़ते रहिए। और जब भी आपको टाइम मिलता है तो देखिए cuet की तैयारी ऐसी नहीं है कि आप दो महीने पढ़ेंगे और क्रैश कोर्स से हो जाएगा, नहीं। जब तक आप एकेडमिक्स में हैं, आपको जब भी फ्री टाइम मिलता है थोड़ी थोड़ी करते रहे। जैसे स्पेशली जीके और जीएस की बात करें तो मैं जब भी मिलूंगा आपको अपने वीडियोस में जीके और जीएस के टॉपिक्स लेके आऊंगा जो कि cuet में पढ़ाए जाते हैं। तो सवाल ये है कि जब भी जीके जीएस की तैयारी कैसे करें, ये तो अनलिमिटेड है। तो जो चीजें अनलिमिटेड लगती है ना, उनको लिमिट में बनाना है, और वो कौन बनाएगा, मैं और आप बनाएंगे। तो आपको करना क्या है, जब भी वीकेंड में टाइम मिले ये वीडियोस देखते रहिए, वीडियोस देखते रहिए, कमेंट करके डाउट्स पूछते रहिए। और इन टॉपिक्स को जब आप धीरे धीरे कवर करेंगे ना, तो जब आप फाइनल प्रिपरेशन के लिए बैठेंगे ना, उस टाइम आपके लिए क्रैश कोर्स काम आता है, उस टाइम क्लासेस काम आती हैं। आपको पूरे साल कंसिस्टेंट रहना है, क्योंकि कंसिस्टेंसी आपको विनिंग प्रोवाइड करती है। और ये जीके जीएस एक अच्छा पोर्शन आता है, उसमें अच्छे मार्क्स कैरी करता है। तो आपको अगर वो मार्क्स में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है तो आपको कंसिस्टेंसी दिखानी पड़ेगी। तो जैसे मैं कंसिस्टेंट हूँ अपने वीडियोस के साथ, वैसे आपको मेरे साथ कंसिस्टेंट रहना है, लगातार बने रहना है। और मैं गारंटी देता हूँ कि दोनों मिल के कुछ ना कुछ करेंगे। आप भी कहेंगे कि शिवम सर की क्लास में आज मैंने कुछ सीखा था और ये आया था एग्जाम में, क्योंकि मैं पिछले जब से cuet स्टार्ट हुआ तब से मैं इनके बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, अलग अलग जगहों पे पढ़ाया है। तो मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने आया हूँ ताकि मेरा एक्सपीरियंस आपके काम आए। आप आगे बढ़ेंगे तो मैं अपने आप आगे बढ़ूंगा, क्योंकि एक टीचर का जो भी रिलेशन या ग्रोथ होता है वो बच्चों से होता है। तो चलिए आज का टॉपिक इकोनॉमिक्स का है और इकोनॉमिक्स में आप पढ़ेंगे banking structure in India. भाई sir, banking structure in India में क्या पढ़ाने वाले हो आप, हमें तो पता है बैंकों के नाम। भाई थोड़ा सा बैंक कैसे होते हैं, कौन से बैंक, जैसे मैं आपसे बोलूं commercial bank, public sector bank, schedule bank, unscheduled bank, क्या है ये पता ही नहीं। Commercial bank बोले जाते हैं तो दिमाग में सोचते हैं क्या है ये पता ही नहीं। तो आपको ज्यादा परेशान नहीं होना है, केवल एक फ्लो चार्ट बनाना है और उस एक फ्लो चार्ट के साथ छोटे छोटे टॉपिक्स लिखने हैं और आपका सब कुछ कहते हैं ना, सब कुछ आज के बाद से आपको ना बैंक कौन सी किस कैटेगरी में आते हैं इसमें डाउट नहीं होगा, इसकी मैं रिटर्न गारंटी देता हूं। और अच्छे से नोट्स आप मेरे साथ बनाएंगे, कोई पीपीटी नहीं, जो मैं लिखता हूं आपको वो लिखना है। तो चलिए सोचना क्या है, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप बात करते हैं, तो मैं कहता हूं कि भाई सर सबसे पहला बैंक इंडिया में जो आता है वो RBI है। इसके बारे में मैंने आपको पिछले लेक्चर में पढ़ाया है, पिछला लेक्चर जो आपने देखा होगा उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें मैंने RBI के फंक्शन और उसकी मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में पढ़ाया है। तो जिन बच्चों ने उसको नहीं देखा उसको जरूर देखेंगे, वहां से आने वाले क्वेश्चंस एक एक आपको क्लियर हो जाएंगे, इतने अच्छे से उस वीडियो को एक्सप्लेन किया गया है। तो बिना देर किए हुए जब भी आपको मौका मिले उसको भी जरूर देखें आप और दोस्तों के साथ शेयर करें। अब RBI की बात करें तो RBI reserve bank of India, भाई बैंकों को इस तरह से दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। एक होते हैं हमारे पास Scheduled बैंक और एक होते हैं Non-Scheduled Bank. ओके, तो हम Scheduled बैंक की बात करेंगे तो हम कहेंगे हमारे पास सर एक हो गया शेड्यूल्ड बैंक और एक हो गया Non-Scheduled Bank. भाई हिंदी में भी बता देते हैं इसको, एक होता है अनुसूचित बैंक, ओके, एक को आप क्या कहते हैं अनुसूचित बैंक, और एक को आपको गैर अनुसूचित बैंक, ठीक है। तो आप इसको हिंदी में भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं अनुसूचित बैंक, ओके, जिन बच्चों को हिंदी में चाहिए अनुसूचित बैंक। और नॉन का मतलब क्या होता है, गैर हो गया सर, कि गैर हो तुम मेरे साथ ना आओ तो उससे मेरा कोई रिश्ता नहीं है, ठीक है, वो वाला गैर, तो गैर अनुसूचित बैंक, ठीक है। अब सर ये गैर अनुसूचित बैंक बैंक क्या होते हैं सबके बारे में बड़े डिटेल से बताने वाला हूं। फिलहाल बस आप अभी फिलहाल फ्लो चार्ट बनाओ, ताकि एक चार्ट देखने के बाद ना आपके माइंड में यूं हिट करे, अरे यही तो बैंक्स होते हैं जिनके बारे में मैं आज तक कंफ्यूज था। इसके बाद RBI ने <clears throat> Scheduled banks को दो पार्ट में डिवाइड किया, cooperatives and non cooperatives. भाई Scheduled बैंक दो टाइप के होते हैं, क्या होते हैं, corporate commercial and cooperative banks. किसमें होते हैं, Commercial and cooperative banks. तो एक हो गया सर Commercial बैंक और एक हो गया Cooperative banks. अच्छा सर इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि Cooperative banks हो गए, Commercial banks हो गए। Cooperative banks को सहकारी बैंक कहते हैं हम, क्या कहते हैं, सहकारी बैंक। और अगर आप बात करेंगे Commercial बैंक को तो Commercial बैंक को आप कह सकते हैं कि औद्योगिक बैंक या जो प्रॉफिट कमाने वाले हो इनके बारे में बात करेंगे। अच्छा, अब Commercial बैंक को फिर हमने डिवाइड किया चार तरह से, चार सेक्टर में Commercial बैंक को डिवाइड किया गया है। क्या है सर वो देख लेते हैं। Commercial बैंक को अगर हम बात करें तो सबसे आप पहले कहते हैं पब्लिक सेक्टर। क्या कहते हैं, पब्लिक सेक्टर, जैसे आप कह सकते हो सेवा क्षेत्र के बैंक, जो पब्लिक की सेवा करे यार हिंदी में थोड़ा कहीं कहीं ये चलती नहीं है तो डोंट वरी। तो एक हो गया कि पब्लिक सेक्टर की बैंक की बात हो गई। इसके अलावा सर क्या आते हैं, पब्लिक के बाद आता है प्राइवेट सेक्टर बैंक। तो पब्लिक हुआ, उसके बाद क्या आएगा Commercial बैंक में दूसरा, प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर इसका मतलब निजी क्षेत्र। आप क्या कहते हैं, निजी क्षेत्र के जो बैंक होते हैं उसे हम कहते हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक। निजी क्षेत्र के जो बैंक होंगे वो क्या होंगे, प्राइवेट सेक्टर बैंक होंगे। अच्छा सर, प्राइवेट सेक्टर के अलावा क्या आएगा, इसके बाद आते हैं फॉरेन बैंक। इसके बाद क्या आते हैं, फॉरेन बैंक। फॉरेन banks आते हैं। क्या आते हैं सर, फॉरेन banks आते हैं। तो चलिए मैं इसको आपको अच्छे से इंडिकेट कर दूं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो Commercial banks में पब्लिक, प्राइवेट, फॉरेन banks और एक और आएगा, एक बैंक और आएगा जिसे आप कहेंगे रीजनल रूरल बैंक। आप क्या कहेंगे इन्हें, regional rural bank, regional rural bank, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। इसे आप और क्या कह सकते हैं, रीजनल का मतलब क्षेत्रीय, रूरल का मतलब ग्रामीण। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक होते हैं ये। तो भाई आपको इस फ्लो चार्ट से चीजें समझ में आ, फॉरेन बैंक का मतलब विदेशी बैंक। तो Commercial बैंक को कितने पार्ट में, पहला पार्ट पब्लिक सेक्टर, दूसरा प्राइवेट सेक्टर, तीसरा फॉरेन बैंक जो बाहर से बैंक आते हैं, और चौथा क्या है, रूरल रीजनल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। इन चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। ठीक है, इसके अलावा आपको मैं बता दूं कि आ, अब सवाल ये सर कि Cooperative Banks, ये Non-Scheduled Banks क्या होते हैं, या Cooperative Banks को भी डिवाइड किया गया होगा? जी हाँ, Cooperative Banks को भी डिवाइड किया गया है। तो Cooperative Banks को किसमें डिवाइड किया गया उसको लिख लेते हैं सर। तो आ जाते हैं अगली साइड पे। अब इसमें समझते हैं कि Cooperative Banks को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। ठीक है, तो हम कहेंगे Cooperative Banks, जिसे आपने कहा सहकारी बैंक्स, Cooperative Banks को भी कुछ हिस्सों में डिवाइड किया गया है, उसको आप इस तरह से समझ लीजिए। आप तीन हिस्से इसके बना लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा इजी रहेगा। ओके, पहले आप बात करते हैं तो इसमें आप कहते हैं कि ये स्टेट Cooperative Banks होते हैं, स्टेट Cooperative Banks जो स्टेट लेवल पे होंगे। इसके बाद क्या होगा सर, स्टेट के बाद क्या आता है, स्टेट के बाद आता है डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद क्या आता है, डिस्ट्रिक्ट आता है। तो आप कहेंगे सर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो गए। इसके अलावा अदर Cooperative Banks हो जाएंगे सर, तो अदर Cooperative Banks हो जाते हैं। और इस तरह से आपने पाया कि Cooperative Banks को भी तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया, मतलब ये तीन लेयर हैं। ठीक है, स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और कुछ अदर्स भी होते हैं। तो हमने क्या पाया कि Commercial बैंक को कितने में डिवाइड किया, Commercial banks को डिवाइड किया चार पार्ट में। अभी मैंने आपको नाम लिखवाया, मैं एक बार फिर से यहाँ लिख देता हूँ। तो आपने पाया Commercial banks को एक पब्लिक सेक्टर, उसके बाद प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट के बाद फॉरेन banks, फॉरेन banks के बाद regional rural banks, regional rural banks. तो इस तरह से आप इसको लिख लीजिए तो आपको आइडिया लग जाएगा। कोऑपरेटिव को मैंने बोला सहकारी बैंक, तो याद रखिएगा राज्य सहकारी बैंक, डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव में क्या होगा, इसे आप कहेंगे राज्य सहकारी बैंक। और उसके बाद जिला सहकारी बैंक जो जिले लेवल पे होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो जिला सहकारी बैंक, और अदर Cooperative Bank मतलब अन्य सहकारी banks जो होते हैं। तो ये तो हो गए सर banks के टाइप। ये क्या हो गया सर, banks के टाइप। अब जब banks के टाइप हो गए तो सबसे पहले मैंने क्या लिखा था पिछले स्लाइड में, सबसे पहले मैंने क्या लिखा था, मैंने लिखा था RBI. तो हम सबसे पहले किसके बारे में जानेंगे, देखो फिर से मैं समझा देता हूं। देखिए RBI है, RBI ने डिवाइड किया scheduled एंड Non-Scheduled, अनुसूचित बैंक एंड गैर अनुसूचित बैंक। फिर Scheduled बैंक को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया, Commercial Banks, किसके में, Commercial Banks में सर, एंड Cooperative Banks में। फिर कॉमर्शियल बैंक को चार पार्ट में, public sector, private sector, foreign and regional and rural banks में डिवाइड किया गया। और इसके बाद भाई ये दिख नहीं रहा है, मुझे लग रहा है रीजनल रूरल बैंक है ये, अगर दिखे ना तो इसको यहां से समझ लीजिएगा, रीजनल रूरल banks हैं ये। और उसके बाद हमने क्या पाया कि कोऑपरेटिव्स को कितने में डिवाइड किया गया सर, कोऑपरेटिव स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और अदर Cooperative Banks में। और ये कॉमर्शियल्स को मैंने यहाँ पे फिर से लिख लिया। अब हम हर एक स्लाइड में अच्छे से समझेंगे कि किस बैंक का क्या काम है। सबसे पहले आते हैं RBI के बारे में। हालांकि RBI के बारे में मैंने पिछले लेक्चर में बता दिया, लेकिन अब यहाँ शुरू से पढ़ रहे हैं तो समझते हैं। RBI, RBI की बात की जाए तो RBI की स्टैब्लिशमेंट होती है 1934 एक्ट। RBI का क्या है, 1934 एक्ट है, और 1 अप्रैल 1935 से ये अपना कार्य शुरू करती है, ठीक है। और ये हमारे देश का केंद्रीय बैंक है, ये मतलब बैंकों का बैंक है। ये सारे बैंकों को कैसे, कैसे काम करता है उसके लिए आप प्रीवियस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको बहुत डिटेल में पता चल जाएगा कि RBI का क्या-क्या काम है, कैसे RBI वर्क करती है, ठीक है। तो अब बात आता है कि RBI के जो एक्ट RBI 1934 है उसमें सेकेंड शेड्यूल में जो बैंक आते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे कि सेकेंड शेड्यूल में जो बैंक आते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे आप कि जो सेकेंड शेड्यूल बैंक है वो कैसे, उसमें क्या-क्या आता है, सेकेंड शेड्यूल में क्या-क्या ऐड किया जाता है, वो आज हम पढ़ेंगे। इसके अलावा आप पढ़ेंगे कि पब्लिक सेक्टर के 26 बैंक है, 26 पब्लिक सेक्टर बैंक है। करंट टाइम में हमारे पास कितने हैं? 26 पब्लिक सेक्टर के बैंक है, जिसमें से 26 पब्लिक सेक्टर, ये सारे के सारे RBI के अंडर में आएंगे, याद रखिएगा। 21 बैंक क्या है, मतलब पब्लिक सेक्टर में है, और 5 क्या होते हैं वो 21 नेशनलाइज बैंक है। 21 क्या है, नेशनलाइज बैंक है, नेशनलाइज बैंक है, इनको राष्ट्रीयकरण कर दिया गया है भाई इनका। तो इससे हम क्या कहेंगे कि ये नेशनलाइज बैंक है। 21 कितने हैं, नेशनलाइज बैंक है, और 5 जो है svi और उसके एसोसिएट्स होते हैं। तो 5 बैंक्स जो हैं वो क्या है sir, SBI and its associate, SBI and its associates, okay. तो इस तरह से आपको पता चल गया ये सब किसके थ्रू, सब RBI के थ्रू गवर्न किए जाएंगे, याद रखिएगा। ये सारे क्या किए जाएंगे, RBI के अंदर, RBI की बातें इनको समझनी पड़ती हैं। तो यहां से आपको पता चला कि हालांकि इसको भी हम अगली स्लाइड में पढ़ेंगे, सेकंड शेड्यूल बैंक। तो याद रखिए 26 पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं, जिसमें से 21 नेशनलाइज हैं, 5 क्या है svi और एसोसिएट्स हैं। RBI 1934 एक्ट के अंदर आया था, 1 अप्रैल 1935 से वर्क करता है, और 1949 में इसका नेशनलाइजेशन करके इसको India का Reserve Bank of India बनाया गया। तो इसका नेशनलाइजेशन भी किया गया था 1949 में, ठीक है। अब आते हैं मेन पे, चलते हैं शेड्यूल्ड बैंक के बारे में पढ़ते हैं। किसके बारे में पढ़ते हैं सर हम? शेड्यूल्ड बैंक। क्या होते हैं ये शेड्यूल्ड बैंक, कैसे इनको शेड्यूल्ड बैंक कहा जाता है? तो अभी मैंने आपको पिछली स्लाइड में ही लिखा था, तो वहीं से मैं आपको समझा देता हूं कि by the definition, by the definition, by the definition, अगर आप इसको डिफाइन करना चाहते हैं, बाय द डेफिनेशन आप कहेंगे एनी बैंक, आप क्या कहेंगे, any bank which is listed, any bank जो which is which is listed in second schedule, in second schedule of RBI Act 1934, RBI Act, इसको इसी तरह से अपने नोट्स में लिखिएगा, RBI Act 1934। RBI Act 1934 के अंदर जितने भी बैंक्स को सेकंड शेड्यूल में लिस्ट किया गया है वो सारे के सारे क्या है, शेड्यूल्ड बैंक है। RBI के कुछ क्राइटेरियाज थे जिन बैंक्स ने फॉलो किए उसको उन्होंने शेड्यूल्ड बैंक्स में डाला 1934 के एक्ट के थ्रू, ठीक है, ओके। इसमें कौन कौन से बैंक्स आते थे, सवाल यह है कि इसमें कौन कौन से बैंक्स आते थे। तो आप कह सकते हैं उस टाइम पे sir State Bank of Travancore, अब ये कहाँ पे सर, ये साउथ की बात है, तो स्टेट बैंक ऑफ त्रावणकोर था। इसके अलावा क्या था सर? इसके अलावा आप कह सकते हैं कि उस टाइम पे bank of Baroda, bank of Baroda BOB जो आज आप कहते हैं बीओबी, बैंक ऑफ बड़ौदा वगैरह, ये सब भी इसी में आए थे जब इसको सेकंड शेड्यूल में पहली बार किया गया था। 14 बैंक्स का को ऐड किया गया था। बाद में ये बैंक्स बढ़ते जाते हैं। तो जैसे अभी क्या है, 21 है ना पब्लिक सेक्टर के, तो पहले ये 14 बैंक्स का नेशनलाइजेशन किया था। 14 बैंक का 1969 में नेशनलाइजेशन किया गया था। तो इनको 1969 में 14 बैंक्स वर नेशनलाइज्ड और इनको नेशनलाइज करके क्या किया गया था, कहां पे ऐड किया गया था, सेकंड शेड्यूल में। किस में ऐड किया गया था, सेकंड शेड्यूल में ऐड किया गया। तो ये शेड्यूल्ड बैंक के अंदर में आते हैं। किसके क्राइटेरिया में आते हैं, शेड्यूल्ड बैंक के अंदर आते हैं। अब बात आती है कि सर Non-Scheduled Bank क्या होते हैं। ये तो हो गया शेड्यूल्ड बैंक। शेड्यूल्ड बैंक तो अभी फिलहाल हम देखते ही देख ही रहे हैं। अब हम Non-Scheduled Bank की बात करेंगे तो देखिए Non-Scheduled Bank सेम चीज हो जाएगी, जैसे शेड्यूल्ड बैंक का अपना हुआ वैसे ही आप Non-Scheduled Bank का भी आप कह सकते हैं कि सर इसके बारे में तो आप सीधी बात कहेंगे कि जो बैंक जो bank RBI act 1934, RBI act 1934 में रजिस्टर्ड नहीं है, में रजिस्टर्ड नहीं है, वो क्या है, उन्हें हम कहते हैं Non-Scheduled Bank कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं, Non-Scheduled Bank कहते हैं। जो RBI, जो बैंक RBI एक्ट 1934 में रजिस्टर्ड नहीं है, उसके सेकंड शेड्यूल में, RBI एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल में, किसमें, सेकंड शेड्यूल में मेंशन नहीं है, में रजिस्टर्ड नहीं आते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें कहते हैं हम क्या, Non-Scheduled Bank. तो इसको एज इट इज अपनी नोटबुक में लिखिएगा, ये आपको रफ दिख रहा है लेकिन ये नोट्स आपकी अपनी लैंग्वेज में बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, ठीक है। तो जिन बैंक्स की कैपिटल, ऐसे banks, bank which have reserve capital, which have reserve capital less than five lakh, less than five lakh, पांच लाख से कम का जिसके पास रिजर्व कैपिटल है, उनको हमने क्या किया, Non-Scheduled Bank में रखा। पांच लाख से कम के रिजर्व कैपिटल वाले बैंक को नॉन शेड्यूल में रखा गया। तो जैसे शेड्यूल्ड बैंक के लिए RBI रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है, शेड्यूल्ड बैंक उसके कस्टमर होते हैं, बैंक रेट वगैरह उन पे अप्लाई होता है वह, और उनको लोन देती है RBI टाइम टू टाइम, वो Non-Scheduled Bank के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है। ये हमेशा याद रखिएगा कि Non-Scheduled Bank इसके प्रॉफिट में नहीं आते हैं। ओके, तो आप कहेंगे कि in unlike scheduled banks, unlike scheduled banks, these banks, these banks, unlike scheduled banks, these banks are not entitled, are not entitled to borrow money from RBI, not entitled borrow money from RBI, borrow money from RBI। तो जैसे कि भाई आपने पिछले लेक्चर को देखा होगा तो उसमें पाया होगा कि RBI Commercial bank को लोन देती है, फिर वो bank rate, repo rate, reverse repo rate, ये सारा पिछले लेक्चर में पढ़ा गया। यहाँ पे अगर कोई बैंक Non-Scheduled Bank की क्राइटेरिया में आता है तो पहले तो वो RBI Act 1934 के सेकंड शेड्यूल में नहीं आया। दूसरा क्या मिला कि भाई जिस बैंक का कैपिटल रिजर्व 5 लाख से लेस होगा उसको Non-Scheduled Bank की कैटेगरी में रखा जाएगा। और तीसरा कि भाई जिस तरह से शेड्यूल्ड बैंक RBI के कस्टमर होने के रीजन से कई सारे एडवांटेज पाते हैं, वैसा Non-Scheduled Bank के साथ नहीं होगा, वो RBI से लोन वगैरह नहीं ले सकते हैं। और हाँ, किसी बहुत इमरजेंसी कंडीशन पे RBI देखेगा कि अगर इस करने लायक है तो करेगा, नहीं तो अदरवाइज ये कंपलसरी नहीं है, कोई कंपल्सन नहीं, किसी रूल रेगुलेशन में ये नहीं आते कि RBI इनकी हेल्प करेगा ही करेगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। आगे बढ़े इसमें हम देखते हैं। तो अब आते हैं Commercial Banks पे। किस पे आते हैं? Commercial Bank पे। तो अब आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि शेड्यूल्ड बैंक और Non-Scheduled Banks में क्या डिफरेंस होता है। Non-Scheduled Banks के बारे में इतना ही, ज्यादा नहीं, हमें सब कुछ पढ़ना है शेड्यूल्ड banks के बारे में। शेड्यूल्ड banks में हमने पढ़ा कि वो कॉमर्शियल और कोऑपरेटिव होते हैं, तो अभी हम पढ़ेंगे कॉमर्शियल, कॉमर्शियल्स के टाइप, फिर कोऑपरेटिव पे आते हैं। तो हम बात करेंगे Commercial Banks की कि सर Commercial Banks क्या होते हैं और इनके अंदर क्या-क्या आता है। तो देखिए, नाम जैसे कॉमर्शियल बैंक है वैसे काम भी है, इनका काम ही है प्रॉफिट कमाना। ये क्या है? प्रॉफिट कमाने के लिए सोचते हैं। तो Commercial Bank RBI regulating act 1949, RBI regulating act 1949 में रजिस्टर्ड है। किसमें है? RBI रेगुलेटिंग एक्ट 1949 में जो भी बैंक रजिस्टर्ड है वो क्या है? Commercial Banks में आते हैं। Okay, so they and their business model, they and their business model is about to make profit, about to make profit. तो देखिए इनका मेन पर्पस है प्रॉफिट कमाना, कहीं ना कहीं इनको प्रॉफिट में रहना है, ये कोई लॉस मेकिंग प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। तो Commercial Bank का मेन मॉडल क्या होता है कि दे अर्न प्रॉफिट, इसी तरह से ये बैंकिंग बनाई गई है। तो Commercial Bank की बात करें तो RBI एक्ट रेगुलेटिंग 1949 के अंदर ये है और इनका जो मॉडल है वो क्या है, एनी हाउ प्रॉफिट कमाना है। ओके, इनका प्राइमरी फंक्शन क्या है? तो सर इनका their primary function, their primary function, इनका मेन काम क्या है जो सभी बैंकों का होता है, फंक्शन इज एक्सेप्ट डिपॉजिट, कि भाई अगर आप डिपॉजिट देते हैं तो वो डिपॉजिट को एक्सेप्ट करेंगे, प्रोवाइड लोन, आपको क्या करेंगे, लोन प्रोवाइड। तो जो भी एक जनरल बैंक का काम होता है, जो भी आपको लगता है कि बैंक्स में काम आपके होते हैं, वो सारा काम ये करते हैं, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, प्राइमरी फंक्शन में प्राथमिक काम है कि डिपॉजिट एक्सेप्ट करना और लोन प्रोवाइड करना। किसको भाई, जनरल पब्लिक को देंगे। ये लोन किसको दे सकते हैं, पब्लिक को दे सकते हैं, गवर्नमेंट को भी दे सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। कल ही मैंने पढ़ाया था कि डेफिसिट फाइनेंसिंग क्या होती है, जब RBI क्या करती है, लोन देती है, किसको देती है, गवर्नमेंट को देती है। तो ये चीजें इसमें आती हैं, ठीक है। अब आपने Commercial Banks के बारे में समझ लिया, अब हम बात करेंगे Cooperative Banks के बारे में कि Cooperative Banks क्या है, ये किस एक्ट के अंदर आते हैं, क्या वो 1949 के अंदर आते हैं? तो जी नहीं, Cooperative Banks पूरे अलग होते हैं, ठीक है। Cooperative Bank Act 1904, Cooperative Bank की बात की जाए तो Cooperative Bank की बात की जाए तो Cooperative Bank Act 904, मतलब आपने देखा एक 1949 और एक 904, मतलब Cooperative Banks, सहकारी बैंक्स आज मतलब नॉर्मल बैंक से पहले चलाए जाते। देखिए सहकारी बैंक ना, इनका main profit, profit purpose profit कमाना नहीं होता और इसमें कोई एक ओनर नहीं होता। इसमें क्या होता है कि मान लीजिए जैसे कि India की सबसे बड़ी कोऑपरेटिव है अमूल मिल्क, उसमें क्या है कि किसानों का पैसा लगा है और वो कोऑपरेटिव है, वो कोई ऐसे कॉमर्शियल कंपनी नहीं है। तो क्यों? क्योंकि इसमें सबका पैसा लगता है और सब में प्रॉफिट डिवाइड किया जाता है। जैसे बारडोली की चीनी मिल क्या है, एक तरह की कोऑपरेटिव्स है। तो Cooperative Banks में कई सारे शेयर होल्डर्स होते हैं, मतलब वो जो किसान है, अगर किसानों का Cooperative Bank, जैसे गांव में कोऑपरेटिव सोसाइटी चलाई जाती है जहाँ पे लोग खाद बीज लेने आते हैं, तो वहां पे क्या होता है, किसान ही उसमें फंड लगाते हैं और उसी से लोन देते हैं और फिर उसमें पैसा रखते हैं अपने प्रॉफिट का, और छोटे किसानों को वहीं से कम इंटरेस्ट रेट पे लोन दिया जाता है, फिर वो अपना लोन वहीं पे रीपे करते हैं और इस तरह से कोऑपरेटिव सोसाइटी चलाते हैं। तो गवर्नमेंट ने मतलब Cooperative Banks का आइडिया बहुत पुराना और ये एक टाइम पे बहुत सक्सेसफुल था, धीरे धीरे टाइम के अकॉर्डिंग ये ढलते चले जा रहे हैं। तो Cooperative Banks अब उतने सक्सेसफुल नहीं रहे क्योंकि बिजनेस के मॉडल्स चेंज हो गए हैं। फिर भी 1904 एक्ट के अंदर जो बैंक्स आते हैं वो Cooperative Banks थे, ठीक है।
ओके, तो ये बैंक किसके लिए भाई, ये म्यूचुअल, ये आप कह सकते हैं कि म्यूचुअल, आप कह सकते हैं एक तरह से कहें कि मिलजुल के काम करना, ठीक है। तो म्यूचुअल शेयरिंग पे बेस्ड होते थे। किस पे बेस्ड होते थे? Based on, based on mutual sharing, based on mutual. और ये ज्यादा फेमस थे रूरल एरिया में। तो आप कह सकते हैं कि इनकी एक क्वालिटी और होती है रूरल credit, कि रूरल एरिया में भाई इस तरह के बैंक प्रोवाइड नहीं करते credit, तो उधार का काम, लोन प्रोवाइड करने का काम Cooperative Banks करते थे। रूरल एरिया में ये काफी ज्यादा इफेक्टिव है। आज भी कई सारी कोऑपरेटिव्स अच्छी चलती हैं, नो डाउट, लगभग हर एक स्टेट बैंक, स्टेट गवर्नमेंट चलाती है अपनी, ठीक है। तो इनका एजेंडा क्या था, इनका जो पर्पस है, इनका जो पर्पस है वो है नो प्रॉफिट नो लॉस, ना ही कोई लाभ ना ही कोई घाटा। तो नो प्रॉफिट नो लॉस के पर्पस पे ये चलाए जाते हैं। तो Cooperative Banks का जो पर्पस है वो क्या है, नो प्रॉफिट नो लॉस के फंडा पे ये चलते हैं, ठीक है। इसके अलावा सर और क्या है, कुछ Cooperative Banks के नाम बताइए। तो जितने भी स्टेट हैं लगभग में वो Cooperative Banks चलाते हैं। जैसे आप लिख लीजिए cooperative banks, Andhra Pradesh cooperative banks, भाई आंध्र प्रदेश Cooperative Banks. इसी हिसाब से आप लिख देंगे कि सर Cooperative Banks में और क्या आएंगे, तो आप कह सकते हैं आंध्र प्रदेश के अलावा किसी भी स्टेट का नाम लिखिए, हरियाणा लिख लीजिए, पंजाब लिख लीजिए, ये जितने भी स्टेट हैं लगभग में Cooperative Banks चलाते हैं। तो बिहार स्टेट, छत्तीसगढ़, आप लिख लीजिए बिहार Bihar state cooperative banks, हाँ Bihar state, UP state cooperative banks, ये सब क्या है, ये सब Cooperative Banks हैं। ये सारे Cooperative Banks हर एक स्टेट का होता है। ये राज्य सरकार इसको चलाने की कोशिश करती हैं, क्योंकि Cooperative Banks भाई लोगों की, रूरल लोगों एरिया में लोगों की मदद के लिए। Commercial Banks हर जगह ऐसे नहीं देते, वो बहुत ज़्यादा मॉर्टेज मांगते हैं कि आप कुछ गिरवी रखो, पेपर वगैरह तब। लेकिन यहाँ सहकारी बैंकों में ऐसा नहीं है, क्योंकि नो प्रॉफिट नो लॉस की कंडीशन पे चलते हैं। हालांकि करंटली ये खुद लॉस में है। कई सारे सहकारी बैंक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्पेशली जिला सहकारी बैंकों की हालात बहुत अच्छी नहीं है। स्टेट लेवल पे तो चलो फिर भी ठीक है, लेकिन लगभग में आप सभी को सहकारी बैंक मिल जाएंगे अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। हर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको सहकारी बैंक मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि ये तो Commercial बैंक से भी पुराने हैं। तो अभी आपको समझ में आ गया ना कि Cooperative Banks क्या होते हैं। किसी को डाउट, डाउट होगा तो कमेंट में मेंशन जरूर कीजिएगा, बट मुझे लगता है कि ये आप इसको एज ए नोट्स लिख सकते हैं पॉइंट वाइज कि इनका पर्पस क्या है, नो प्रॉफिट नो लॉस। कुछ एग्जाम्पल्स हैं बेस्ड ऑन म्यूचुअल शेयरिंग, और इनका रूरल credit पे ध्यान ज्यादा होता है। तो Cooperative Banks को इस तरह से याद रखेंगे। जो भी आपको रफली लिख रहा है इसको जब नोट्स के फॉर्म में बनाएंगे ना, तो ये आपको अपनी लैंग्वेज जैसा लगेगा कि अपनी लैंग्वेज में मैंने कोई नोट्स बनाया है, तो आपका काम ईजी होगा। आगे आते हैं और समझते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स के बारे में। भाई यही बैंक्स तो हैं जहां पे हमारे अकाउंट होते हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक।
क्या होते हैं भाई पब्लिक सेक्टर बैंक, कुछ नाम बता दीजिए पब्लिक सेक्टर बैंक्स के। तो चलिए मैं आपको पहले कुछ नाम लिखता हूँ और आज आप जानेंगे कि क्या है पब्लिक सेक्टर बैंक्स। और जैसे एसबीआई की बात की जाए, मैं यहाँ साइड में लिख देता हूँ, एसबीआई है, ठीक है, यूनियन बैंक है, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका अकाउंट जो है वो पब्लिक सेक्टर में है या प्राइवेट सेक्टर में है। यूको बैंक आता है एक, यूको बैंक आपने सुना होगा, आपके खात हो सकता है इसमें खाता भी हो, तो एक यूको बैंक है। इसके अलावा बहुत सारे, हालांकि मैं आप इंडियन बैंक कह लीजिए, बीओबी लिख लीजिए, Indian bank, BOB bank of Baroda, इसके अलावा और भी सारे हैं, आप लिखते जाइए, कमी नहीं है। Central bank of India, central bank of India, central bank of India. तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल हैं जो आपको बताते हैं कि Commercial बैंक, ये पब्लिक सेक्टर के बैंक क्या होते हैं। कैनरा बैंक है, पीएनबी है, क्या है, पीएनबी है, तो ये आते हैं, ठीक है, पीएनबी है। ऐसे कितने हैं, राइट, 21 नेशनलाइज बैंक है ना, मैंने अभी आपको क्या बताया, 21 है पब्लिक सेक्टर के नेशनलाइज बैंक। तो ऐसे 21 बैंक्स के नाम लिखने पड़ेंगे, वो काफी टाइम टेकिंग हो जाएगा। तो आप देख लीजिएगा ये 21 बैंक्स ऐसे हैं जो पब्लिक सेक्टर के। देखिए क्या होता है, पब्लिक सेक्टर बैंक्स की बात की जाए तो इनके maximum share, public sector bank के मैक्सिमम जो शेयर, जो हिस्सेदारी होती है, मतलब लगभग में 52%, 52% हिस्सेदारी किसके पास होती है, गवर्नमेंट के पास होगी। किसके पास? गवर्नमेंट, हिस्सेदारी गवर्नमेंट की होती है, गवर्नमेंट की हिस की होती है। इस तरह के बैंकों को हम क्या कहते हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? Public sector bank. तो पब्लिक सेक्टर बैंक में एसबीआई भी आपका पब्लिक सेक्टर, देखिए मैंने बोला था ना 21 प्लस 5 अदर्स, 5 अदर्स में क्या आते हैं, 5 अदर्स में आते हैं एसबीआई और उसके एसोसिएट्स। टोटल 26 हैं, जिसमें से 21 क्या है, ये सब है, और 5 प्लस उसके एसोसिएट्स, एसबीआई और उसके एसोसिएट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, आ, वो भी आते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स में। तो I think इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। एसबीआई की बात करें तो एसबीआई, एसबीआई इंडिया का, इंडिया का सबसे बड़ा Commercial बैंक है, सबसे सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर का Commercial बैंक है। याद रखिएगा, सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर का Commercial बैंक है, फर्क है दोनों चीजों में। पब्लिक सेक्टर का Commercial बैंक है, तो यहां से आपको आइडिया लग जाएगा आई थिंक आपको चीज़ें बड़ी आसानी से क्लियर हो रही हैं, क्योंकि इसको बड़ी सिंपल लैंग्वेज में मैंने समझा दिया है आपको कि जिन भी बैंकों की 50% से ज़्यादा की हिस्सेदारी सरकार के पास हो तो वो क्या हो जाते हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक हो जाते हैं। ऐसे 21 ये नाम है जिसमें से मैंने 5-7 आपके सामने लिख दिए हैं, ऐसे बड़े सारे नाम मिलेंगे। प्लस 5 SBI और उसके एसोसिएट्स मिलकर 26 नेशनलाइज बैंक है, ठीक है। और ये क्या है भाई, इसमें जिसमें गवर्नमेंट की हिस्सेदारी 52% से ज़्यादा हो, इसी में आप, और ये सारे बैंक के जो फंक्शन है, लोन प्रोवाइड करना, डिपॉजिट एक्सेप्ट करना, चेक क्लियर करना, बैंकिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, ये सारा काम करते हैं। लेकिन ये प्राइवेट सेक्टर्स की तरह उतने एक्टिव, थोड़े कम एक्टिव दिखेंगे। ऐसा नहीं कि बिल्कुल एक्टिव नहीं है, बहुत सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। लेकिन जब आप, मैं अभी आपको कुछ प्राइवेट सेक्टर्स की बात बताऊंगा तो आप सोचेंगे कि ये क्या होते हैं, ठीक है। तो हम बात करते हैं, ओके। अब ये नहीं कि मतलब इतना ही 52 है, ये मैक्सिमम शेयर मतलब 52% से ज़्यादा भी गवर्नमेंट होल्ड कर सकती है, ठीक है। मतलब सीधी बात है कि आप एक तरह से गवर्नमेंट की हिस्सेदारी हिस्सेदारी गवर्नमेंट की होती है, या आप कह सकते हैं कि थोड़ी ज़्यादा होती है, कि गवर्नमेंट की हिस्सेदारी थोड़ी ज़्यादा होती है, आप इस तरह से भी कह सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आते हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक पे और समझते हैं कि प्राइवेट सेक्टर बैंक जिसे आप कहते हैं निजी क्षेत्र के लोग, प्राइवेट सेक्टर बैंक जिसे आप कह सकते हैं कि निजी क्षेत्र। तो सर ये क्या है, सीधी बात है। अब इसमें भी देखिए सीधी बात है, किसी कंपनी में मालिकाना हक तब माना जाता है जब आपके पास 50% से ज्यादा शेयर हो। तो आप कह सकते हैं कि जिस बैंक में, जिस बैंक के 52% या उससे ज्यादा 52% प्लस शेयर किसी इंडिविजुअल के हाथ में हो, क्या हो, किसी एक व्यक्ति के हाथ में या व्यक्ति निजी स्वामित्व में हो, okay, share is hold by, is hold by private individual, hold by private individual, किसी बाहरी पर्सन मतलब किसी प्राइवेट इंडिविजुअल के हाथ में 52% से ज्यादा शेयर हो तो उस तरह के बैंक को आप क्या कहेंगे, प्राइवेट सेक्टर कहेंगे। क्या कहेंगे, प्राइवेट सेक्टर कहेंगे। एक मिनट, इसे हम क्या कहेंगे, प्राइवेट सेक्टर कहेंगे। ओके, अब इसके अलावा तो एग्जाम्पल की बात करें कि प्राइवेट सेक्टर बैंक में एग्जाम्पल्स क्या आएंगे सर। एग्जाम्पल्स की बात करें तो आपको पता होगा सबसे बड़ा आता है HDFC। इसका नाम नहीं सुना तो क्या सुना आपने। HDFC private sector bank, commercial bank में प्राइवेट सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है HDFC। याद रखिएगा वो कॉमर्शियल में पब्लिक सेक्टर की थी SBI, कॉमर्शियल में जब आप प्राइवेट सेक्टर में आएंगे तो ये बिगेस्ट है, सबसे बड़ी है HDFC। इसके बाद आपने नाम सुना होगा कोटक महिंद्रा, नाम सुना है? क्यों नहीं सुना होगा? तो कोटक महिंद्रा की बात की जाए तो ये भी इसी में आती है। महिंद्रा काफ़ी सारे सेक्टर्स में पैसे लगाती है, कोटक महिंद्रा, बजाज फाइनेंस, ये सब आते हैं ना। तो चलिए मैं कुछ नाम लिख देता हूँ यहाँ पे। कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, एक्सिस बैंक लगभग में बहुत जगह इसका टाई अप है, तो एक्सिस जो बैंक है इसमें भी आप कह सकते हैं कि सर एक्सिस बैंक है। और भी कुछ नाम लिख दें, चलिए कुछ नाम यहाँ पे मैं फटाफट लिखते चलता हूँ। पहले यस बैंक, हालांकि अब यस बैंक उसमें रहा नहीं, यस बैंक भी था बीच में कोलैप्स हो गया, तो यस बैंक है। इसके अलावा सर और क्या मैंने सुना है, आईडीबीआई सुना होगा आपने, आईडीबीआई बैंक। इसके अलावा आपने क्या सुना, आईडीबीआई बैंक के अलावा कोई नाम भाई? IndusInd bank, IndusInd bank, Bandhan bank एक आया है कि बंधन बैंक। ये सारे बैंक्स क्या है सर अपने आप में, सरस Saraswat bank, city union bank, okay, Guardian bank, Guardian bank, city union bank. तो आप देख रहे हैं ये सारे क्या हैं, ये प्राइवेट सेक्टर के। अच्छा ये ना सबसे ज्यादा क्रेडिट कार्ड लेने के लिए फोन ना आपको आपको मुझे लगता है पब्लिक सेक्टर बैंक्स में एसबीआई वाले आपको मिल जाएंगे मेट्रो स्टेशन पे, रेलवे स्टेशन पे कि क्रेडिट कार्ड बनवा लो, क्रेडिट कार्ड बनवा लो। इसके अलावा आपको कहीं बीओबी वगैरह वालों के सामने से भी कॉल नहीं आते कि जैसे मेरा बीओबी में अकाउंट है और कुछ अदर बैंक में अकाउंट है, वहां से येस बैंक में अकाउंट है, वहां से नहीं आता। लेकिन मेरा एक अकाउंट कोटक महिंद्रा बैंक में है, अरे यहां से इतने कॉल आते हैं कि आपने नंबर स्पैम में डाल दिया है, लेकिन दे विल कॉल, मतलब महीने में कम से कम बारह पंद्रह कॉल आती है, जिसमें से दस स्पैम में जाती है, चार पांच कुछ अलग नंबर से आते हैं। आप कितने नंबर स्पैम में डालोगे, तो वो रिकॉग्नाइज हो जाते हैं, वो उठा लेने पड़ते। फिर सर कोटक महिंद्रा से आपको एक फ्री क्रेडिट कार्ड, मतलब क्रेडिट कार्ड बेचने के लिए इतनी ज्यादा, क्रेडिट कार्ड बेचने के लिए प्राइवेट सेक्टर्स में होड़ लगी रहती है कि कितना ज्यादा पैसा उधार दें और कितना ज्यादा इंटरेस्ट कमा लें, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर तो और ज्यादा प्रॉफिट पूर्ण होते हैं कि इनको बहुत से ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाना है। इसके लिए मतलब बस उनको पता चल जाए कि आप लोन के लिए देख रहे हो, आपका डेटा कहाँ से निकालेंगे, नंबर कहाँ से निकालेंगे, गूगल पे सर्च कर लो कि what should be the rate of interest on the particular loan, they will call you कि सर आपने लोन के लिए लुकिंग कर रहे थे, हमारे बैंक में ये है वो है, मतलब आप परेशान हो जाओगे। गलती से कहीं क्रेडिट कार्ड के बारे में सर्च कर लिया ना तो इतने क्रेडिट कार्ड वालों के फोन आएंगे, आपका डेटा ऐसे बिकेगा ना मार्केट में कि आप परेशान हो जाओगे कि भाई किस मुहूर्त में मैंने ये गलती कर दी, मैंने क्रेडिट कार्ड के बारे में देख लिया। ठीक है, तो वहां भी बात करते हैं, आगे आते हैं। तो अभी आपको प्राइवेट सेक्टर बैंक में और पब्लिक सेक्टर बैंक में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नाम से भी आपको पता चल गया होगा कि आपको खाता पब्लिक सेक्टर बैंक में है या प्राइवेट सेक्टर बैंक में है। इजी है। आगे आते हैं, अब समझते हैं इसके बाद कुछ और।
फॉरेन बैंक्स है और इस और रीजनल रूरल बैंक है, दो बाकी है हमारे पास, फॉरेन बैंक बाकी है और रीजनल रूरल बैंक बाकी है। उसके बाद ये लेक्चर आपका फिनिश होगा। तो हम बात करते हैं फॉरेन बैंक। फॉरेन बैंक जिसे आप विदेशी बैंक्स कहते हैं, तो सीधी बात है यार, देखो इंडिया की कोई बैंकिंग कंपनी दूसरे कंट्री में जाती है तो वो वहां विदेशी बैंक है, और बाहर की कोई कंपनी इंडिया में आती है तो वो विदेशी बैंक है। पर एक चीज याद रखिएगा कि ये जो फॉरेन बैंक्स होते हैं इनको जिस कंट्री में अपनी ब्रांच खोलते हैं, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा की इंडियन ही एक ऐसी बैंक है जिसकी सबसे ज्यादा ब्रांचेस फॉरेन में है, ओके। तो फॉरेन बैंक में अगर वो इंडिया में आते हैं ओपन करने तो उनको इंडिया की इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करना पड़ेगा। ये पहली कंडीशन होती है कि जिस कंट्री में जाते हो वहां की इकोनॉमिक पॉलिसी। अब ये सारे बैंक आपको दिल्ली, मुंबई, चेन्नई मेट्रो सिटीज में मिलेंगे, जहां पे भाई बड़े बड़े बिजनेसमैन के अकाउंट हैं, सेलिब्रिटीज के अकाउंट हैं। हम जैसे आम इंसानों की वहां पे अकाउंट ओपन करने की नौबत ही नहीं है, क्योंकि मिनिमम अकाउंट बैलेंस हम दो हज़ार चार हज़ार मेंटेन नहीं कर पाते हैं। तो एक अलग सिस्टम चलता है वहाँ पे, उनके क्रेडिट कार्ड्स वगैरह अलग सिस्टम पे चलते हैं, और ये फॉरेन बैंक्स का पूरा सिस्टम अलग है। तो अब देखते हैं कि फॉरेन बैंक्स में कुछ नाम जान लीजिए, ठीक है। तो इनके बारे में समझते हैं कि इनका क्या है भाई, इनका सेटअप कैसे है, ठीक है। तो इनकी लोन देने की कैपेसिटी ज़्यादा होती है, इनकी क्या है, लोन गिविंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है। इनकी जो लोन गिविंग कैपेसिटी है ये थोड़ी ज़्यादा होगी। क्यों ज़्यादा होगी सर? उसका रीज़न है कि भाई इनका जो कस्टमर है वही बड़े हाई फाई क्लास का है, तो क्या होगा, loan giving capacity is more than usual, कि ये अच्छे खासे अमाउंट पे लोन देते हैं। इसके अलावा इनको भारतीय इंडिया की इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करना पड़ता है, कि इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करना है, इनको इंडिया की इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करना है। मतलब सीधी बात है, अगर कोई भी बैंक इंडिया में आके आ, बाहर से ओपन करना चाहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इंडियन गवर्नमेंट इसके लिए मना नहीं करती है, लेकिन आपको इंडिया की इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करना है। कुछ नाम जान लीजिए इनके बारे में। HSBC bank, full form नहीं पता, HSBC bank ये एक नाम है, कभी सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा इसमें आता है CITI bank, CITI bank एक ये है। इसके अलावा अगर आप बात करेंगे CITI bank के अलावा तो इसमें एक आता है लाइक, तो बस ये दो बैंक बहुत हैं। इसके अलावा ये कुछ फॉरेन बैंक्स हैं इंडिया के, तो आप ये जान लीजिए कि फॉरेन बैंक्स मतलब बाहर से आए हुए बैंक्स जो इंडिया की इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करते हुए ये सारे काम करेंगे। और इसी के अलावा इनकी loan giving capacity usually subsidiary bank से ज़्यादा होती है, क्योंकि इनके कस्टमर ही बड़े हाई फाई होते हैं, ये थोड़े हाई लेवल के कस्टमर्स को अप्रोच करते हैं जिनकी अर्निंग कैपेसिटी या कैपिटल हैविंग कैपेसिटी थोड़ी ज़्यादा हो नॉर्मल पीपल से, ठीक है। आज आते हैं लास्ट पे, और इसी के साथ इंडिया का banking system आपको समझ में आएगा कि टाइप्स ऑफ banks क्या होते हैं। अ, फिर उसको हम एक बार एक बार रिवाइज कर लेंगे। तो हम आते हैं रीजनल रूरल बैंक पे। किस पे आते हैं? Regional rural bank, regional rural bank. अच्छा ध्यान दीजिएगा, ये Commercial Bank के अंदर आते हैं। किसके अंदर आते हैं? They are also a part of commercial bank. अपने आप में ये क्या है? Commercial Bank की क्राइटेरिया में आते हैं। तो इसको ये मत समझिएगा कि नाम से कि ये इनका आ, इनका मोटो प्रॉफिट कमाना नहीं है। प्रॉफिट कमाना मोटो किसका नहीं होता? केवल Cooperative Banks का होता है, केवल Cooperative Banks का होता है। इन्हें हम क्या कहते हैं? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। क्या कहते हैं? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक इनको हम कहते हैं। इसका मतलब क्या है कि देखिए भाई, पब्लिक सेक्टर के आजकल सारे बैंक लगभग में पहुंच गए हैं ग्रामीण इलाकों में, लेकिन फिर भी इनको ग्रामीण इलाकों के हिसाब से ही रखा गया। तो इनका काम क्या है, इनका जो काम है वो मैं आपको समझा देता हूं, आपको ज़्यादा अच्छा इजीली समझ में आ जाएगा। तो पहले there it's its aim to provide loan, to provide loan to the weaker section of the society, to the weaker section of the society, to the weaker section of the society, like labor, भाई मजदूर है, स्मॉल फार्मर्स या फार्मर्स लिखिए, वैसे तो इसमें स्मॉल फार्मर्स भी आप मेंशन कर सकते हैं, फार्मर्स, मार्जिनल फार्मर्स आप इसे कह सकते हैं, स्मॉल फार्मर्स <clears throat> लिख लीजिएगा, स्मॉल फार्मर्स। एंड आप कह सकते हैं <clears throat> स्मॉल इंटरप्राइजेस, स्मॉल इंटरप्राइजेस या छोटे उद्योग, स्मॉल बिजनेस लिख लीजिए, आप समझ जाएंगे। स्मॉल बिजनेसेस की बात की जाए तो यहाँ पे भी ये क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। तो इनका काम क्या है कि स्मॉल बिजनेसेस को छोटे लेवल पे क्या करवाई, क्या प्रोवाइड करना, लोन प्रोवाइड करना और कम से कम इंटरेस्ट रेट पे प्रोवाइड करना, प्रॉफिट कमाना but not in that much bigger amount. Okay, इसके अलावा अगर आप बात करें इसमें अदर क्या होता है, तो इसके अलावा प्रोवाइड banking facilities, बैंक की जितनी भी facilities, केवल भाई उधार थोड़ी देंगे, और भी होते हैं ना, provide banking facilities in urban and semi urban and semi urban area, मतलब कस्बे को, कस्बा भी होता है ना भाई, अर्बन का मतलब शहरी इलाका बन रहा है और सेमी अर्बन इलाका, दोनों इलाकों में ये क्या करते हैं, banking facilities प्रोवाइड करते हैं। बैंकिंग फैसिलिटी में जो भी फैसिलिटी कंसीडर की जाती है वो सारी फैसिलिटी क्या करेंगे, ये प्रोवाइड करते हैं। ओके, इसके अलावा एक काम और है भाई, याद रखिएगा कि एक आपने सुना होगा मनरेगा, मनरेगा ये क्या है, महात्मा गांधी, ठीक है, मनरेगा, तो इसके बारे में समझते हैं। इसमें ए नहीं आता, आई थिंक महात्मा गांधी है ना, ओके। इसके बारे में हम समझते हैं आ, कि ये क्या है। इसको एमजी नरेगा, ठीक है, इसका मतलब हो गया Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, employment guarantee act, ठीक है। तो भाई मनरेगा में ये एक्ट क्या था, इसमें बोला गया सरकार ने कहा, सरकार ने वादा किया, सरकार ने वादा किया लोगों से, वादा किया ग्रामीण लोगों को, किसको, ग्रामीण लोगों को, गांव के लोगों को, गांव के जो वर्कर्स हैं लोगों को मिनिमम सौ दिन रोजगार देने का, minimum hundred days employment, employment, ठीक है। इनको हंड्रेड डेज एम्प्लॉयमेंट की मिनिमम सौ दिन का काम तो सरकार देगी और मिनिमम वेजेस भी अच्छे रखे। उस टाइम जो गांव में सौ रुपए दिए जाते थे उस टाइम इनका वेजेस वन ट्वेंटी फाइव रखा गया। ये बहुत पुरानी बात है, हो सकता है अभी ये वन सेवेंटी फाइव या टू हंड्रेड प्लस चला गया हो, मैं इसके लिए मना नहीं करता, लेकिन जब मैं छोटा था तब गांव में मतलब सत्तर अस्सी रुपए मजदूरी होती थी। तो मनरेगा आया, मनरेगा में बोला गया सौ दिन रोजगार मिलेगा, तुम स्किल्ड लेबर हो या नॉन स्किल्ड लेबर हो डजेंट मैटर, आठ घंटे का काम करना है, तुम्हें एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस रुपए मिनिमम मिलेगा। तो पहले ये अकाउंट आता था, ये अमाउंट आता था कैश, कैश आता था तो ग्राम प्रधान उसमें बड़ी झोचलेबाजी करते थे, किसी ने काम नहीं किया उसका भी अंगूठा लगवा लिया, साइन करवा लिया, रजिस्टर पे चढ़ा दिया और पैसा ले लिया। उसके बाद सरकार ने कहा कि नहीं भाई, अब ये जो पैसे हैं ना, ये रूरल banks में, regional rural banks, regional rural bank, RRB का मतलब होता है रीजनल रूरल बैंक। तो इसमें क्या होगा, इन सभी सभी ग्रामीण के आरआरबी में अकाउंट्स ओपन किए गए, सही, सभी का अकाउंट ओपन किया गया, अकाउंट ओपन किया गया ग्रामीणों का, ठीक है। तो सभी ग्रामीणों का क्या होता है, आरआरबी में अकाउंट ओपन किया गया। अब ये पैसा डायरेक्ट कहां पे आएगा, यहां पे आएगा, मजदूर के अकाउंट में आएगा। तो जिस दिन मनरेगा का पैसा निकालना होता था, गांव प्रधान के साथ जाते थे और लाइन में लगे रहते थे। उस दिन आ, मैंने देखा है हमारे यहाँ एक बैंक है, पूर्वांचल ग्रामीण बैंक, पूर्वांचल सॉरी ये पूर्वांचल ग्रामीण बैंक, तो ये उसी तरह के banks में आता है। तो यहाँ पे मैंने देखा कि इनके अकाउंट्स खुले हुए थे, तो मैंने पूछा यहाँ क्या चल रहा है, तो ये हुआ कि आज नरेगा मनरेगा का पैसा आया है और उस पैसे को निकालने के लिए सारे मजदूर लेबर लोग आए हुए हैं। इसमें भी मैंने धांधली पाई। उसमें क्या हुआ कि मान लीजिए एक पर्सन है, ठीक है, जो काम पे नहीं जाता, जो काम पे नहीं जाता। ग्राम प्रधान क्या करेगा, उससे अंगूठा लग, उसका अकाउंट खुलवा देगा और उसका नाम रजिस्टर पे चढ़ा देगा। और अब क्योंकि इस पर्सन ने काम नहीं किया तो मान लीजिए कि उसकी मजदूरी कुल आती है पांच हजार रुपए। कितने आती है? पांच हजार रुपए। तो ग्राम प्रधान क्या करेगा, तुमने कोई काम तो किया नहीं है, तुमने कोई काम तो किया नहीं, फिर भी तुम्हें मिला है, तो एक काम करो, तुम जाओ अकाउंट से पैसा निकालो, तुम रखो हजार और चार हजार हो गया मेरे अकाउंट, मेरी जेब में। तो इस तरह से भी धांधली, मतलब जिसको धांधली करनी है ना वो धांधली करता ही करता है। ये इंडिया है, हर चीज के लूप होल होते हैं। सरकार कहाँ तक पकड़ेगी? सरकार ने कोशिश यही की कि वह मजदूर का पैसा उसके अकाउंट में जाए, इससे कुछ धांधली रुकी, नो डाउट ये प्रोविजन आया, लेकिन ये उतने लेवल पे नहीं चलेगा जितना ये चलता है, क्योंकि इसमें भी होता है ना कि वो person as a casual level होना चाहिए। हालांकि इसमें जो लोग रजिस्टर्ड होते थे वो अच्छे खासे खेती वाले किसान होते थे, लेकिन लालच है और करप्शन है, किसी भी लेवल पे किया जा सकता है। तो आरआरबी का काम ये भी होता है कि सरकार की योजनाओं के थ्रू जो पैसा जाता है ग्रामीणों में, वो इन्हीं बैंक अकाउंट्स के थ्रू जाता है, आरआरबी के थ्रू जाता है। तो यही है इंडिया का banking structure. इसी के साथ ये banking structure खत्म होता है आपका। ये टॉपिक छोटा सा है बट इंपॉर्टेंट है, और इसी के साथ आपको पता चल गया होगा कि एग्जैक्टली कैसे बैंक वर्क करते हैं, किस बैंक का क्या काम है, किस टाइप का बैंक होता है। अब आपको Commercial Banks में कंफ्यूजन नहीं होगी। एक बार मैं फटाफट रिवाइज करवा देता हूं आपको ताकि आपको दिक्कत ना हो, और एक बार बस फ्लो चार्ट देख लीजिए। फिर से बता देता हूँ, शेड्यूल बैंक में Commercial Banks आते हैं और Cooperative Banks आते हैं। दो तरह के होते हैं, शेड्यूल, नॉन शेड्यूल। शेड्यूल्स में Commercial Banks, Cooperative Banks. Commercial bank में आते हैं public, private, foreign and regional rural bank. जो रीजनल रूरल बैंक अभी हमने फिनिश किया वो भी क्या है, Commercial बैंक का हिस्सा है। Commercial बैंक का हिस्सा है तो सेकंड शेड्यूल ऑफ 1934 में आएगा। सबको मतलब अलग अलग तरीके से बनाया गया। अब इसी में एक नाबार्ड वर्ड आता है, उसके बारे में हम कभी और डिस्कस करेंगे जब बैंकिंग history of India पढ़ेंगे, उसमें हम नाबार्ड के बारे में भी पढ़ेंगे कि नाबार्ड क्या है। नाबार्ड जैसे कि आप बात करते हैं ना कि RBI हेड है कमर्शियल, इन सभी बैंक का, शेड्यूल एंड नॉन शेड्यूल बैंक का। वैसे नाबार्ड जितने भी ग्रामीण विकास में है, 1982 में नाबार्ड बनाया गया, उसके बारे में हम बात करेंगे कि ग्रामीण विकास के लिए नाबार्ड बैंक कैसे काम करता है। तो आज के लिए इतना ही। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और मिलते हैं आपको अगले लेक्चर में किसी अलग वीडियो के साथ, इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, जो कि शायद हिस्ट्री या ज्योग्राफी से रिलेटेड हो, जो कि आपके लगभग में सभी प्रॉस्पेक्टस को कवर करे। तो बने रहिए हमारे साथ, यहाँ पे सभी चीज़ों की तैयारी आपको मिलती है बिल्कुल यूट्यूब पे मुफ्त। तो बने रहिए हमारे साथ। That's all from my side. Bye everyone, have a good day.